मैं तुम बना लो ना यार यह फोना रहा वेवर इस पर हूं काट रहा हूं मैं मिल बना लो अब चल लिया आज एक दो चार दिन के लिए तिवार का टैमने दीग मैं अब लिए सब के घर में तिवार बनी गहाई तो ऐसे लिए रोखा नहीं नमस्कार मैं अपूर्वा आप देखें दिव्यांग जगाता ये बढ़ते कुछ खबरों की ओर इरिक्सा रोड डाइवर्ट को लेकर दिव्यांग जनों ने घेरा डियम कार्या ले मेरट में इन दिनों इरिक्सा की शंक्या लगातार बढ़ती जा रही है जिसको लेकर मेरट जिलादिकारी दीपक मीना ने जाम से निजात दिलाने के लिए इरिक्सा का रूट डाइवर्ट कर दिया है जिसको लेकर दिव्यांग जनों में आकरोस पेदा हो गया उनका कहना है कि जो दिव्यांग लोग है उनसे कोई कारोबार नहीं हो सकता वे अपने परिवार का पालंग पोसन यी रिक्सा चला कर कर रहे हैं लेकिन अब जिलादिकारी ने यी रिक्सा का भी रूट डाइवर्ट कर दिया है जिससे उने काफी दिक्कत परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है दिव्यांगजनों का कहना है कि जिनके हाथ पेर सलामत है वे तो सामान उठा कर रख लेते हैं लेकिन हम दिव्यांगजन कैसे रखेंगे हम तो सवारी को ही बिठा कर अपने परिवार का पालन पौसन करते हैं उन्हें कहा कि हमारी मांग है कि जिलादिकारी जितने भी दिव्यांगजन इरिक्सा चला रहे हैं उनके लिए कोई भी रूट डाइवर्ट ना किया जाए नहीं तो जिलादिकारी हमारे लिए काम की वेवस्ता कराएं ताकि हम अपने परिवार का पालन पोसन कर सकें परदर्सन करने के दोरान अमित कुमार सर्मा अध्यक्ष मुकेस दिक्सित शोयब रोहित कुमार रवी जितेंद्र नगर राज कुमार नितिन उपध्याय बिट्टू मोसीन नदीम शद्दाम महेस आरिफ जोनी बबलू अनुज शर्मा सोनू जगदीस चंद्र सोकिन सिवा मह पहराज आदी लोग मोजूद रहे अगर कोई इस तरह की दिव्यांग जनों के साथ घटना होती है ये बिल्कुल जाइज बात है कि ये रिक्षा का जो रूट डाइवर्ट करने से दिव्यांग जनों को जो परेशानी हो रही है उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा दिव्यां हम लोग है वो अपने परिवार का पालन कोशन कर सकते हैं लेकिन हम सामान उठा करके ये रिक्षे में नहीं रख सकते हैं हमारी जो जिन्दगी है हमारा जो रोजगार है वो सावारी बिठाने के बाद जो पैसा हमसे मिलता है उसी से चलता है देखिए दिव्यांग जगत प मैं तुम बना लो ना यार यह फोन आरा बेवर इस पर होन काट रहा हूं मैं मिल बना दो कि तो अब चल दिया आज एक दो चार दिन के लिए तिवार का टैमने नजदीग में अबने अबने रख्षम के घरना कि वार्वार में तो ऐसा है रोपन है एक दियम साथ को नहों प अब तक के खबरों के लिए बस इतना ही आगे हमारी खबरों को देखने के लिए चैनल को लाइक करे शेयर करे सब्सक्राइब करे नमस्कार